ट्वेंटी क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। नमस्कार शिक्षक साथियों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर के बारे में। जी हाँ, और कुछ प्रश्न जो है 2016 में पूछे गए थे, उन प्रश्नों का उत्तर भी हम आपको बताएंगे। वीडियो को आप अंतिम तक देखिए, अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने साथियों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और हाँ, यदि आप इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि कोई भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले जानकारी आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल आपका आता है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण शिक्षा देने की क्या उद्देश्य है, समझाइए। यह सवाल 2016 में पूछा गया था लघु उत्तरी में। अभी पैटर्न बदल गया है, अनट्रेंड शिक्षकों के लिए नए पैटर्न के आधार पर प्रश्न आता है, तो उसी आधार पर यहाँ पर उत्तर तैयार किया गया है। दीर्घ उत्तरी में यहाँ पर देखिए, प्राथमिक स्तर पर या प्राथमिक शाला में पर्यावरण शिक्षा क्यों देते हैं, ये इसके उद्देश्य क्या है, ये आपको अपने शब्दों में लिखना है। यहाँ से कुछ शब्द आप आ, सुन सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं इसके हिसाब से। पर्यावरण अध्ययन एक ऐसा है कि जिसमें आप सुनकर ही आधा से ज़्यादा प्रश्न याद कर सकते हैं। तो देखिए, उत्तर आपका आता है, पर्यावरण शिक्षा बच्चे की एक बुनियादी आवश्यकता है। सुप्रसिद्ध शिक्षाविद डीवी की मान्यता है कि बच्चा अपने पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया के माध्यम से कुछ सीखता है। उसके संपर्क में आने से ही उसमें समझ की सही संस्कार पड़ते हैं। और यह बात केवल प्रकृति के बारे में ही नहीं, समाज के बारे में भी सत्य है। बच्चे को यदि यह एहसास हो जाए कि प्राकृतिक संसाधन बहुत सीमित है और यदि उनकी अंधाधुंध खपत की गई तो धरातल पर शून्य रहने वाला है, पर्यावरण बिल्कुल भी बचने वाला नहीं है। ऐसे अगर बच्चे समझ जाएं तो ऐसे में वह पहले से ही सजग हो जाएगा और संसाधनों का सोच समझकर दोहन करने लगेगा। इसलिए जो है प्राथमिक शालाओं में पहले से ही पर्यावरण शिक्षा दी जाती है। अब ये उद्देश्य देखिए, आपके पाठ्य पुस्तक के अनुसार उद्देश्य, पर्यावरण शिक्षा के अध्ययन के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। पारिस्थितिक के साथ मनुष्य के संबंधों में सुधार कर बल एक ऐसे विषय जनमत का विकास जो पर्यावरण के प्रति संवेदनशील हो और जो उसके हानि की चिंता रखता हो। मनुष्य में ऐसे कौशल दृष्टिकोणों और प्रतिबाधाओं का प्रादुर्भाव जिनसे वह व्यक्तिगत रूप में या समूह के साथ मिलकर पर्यावरण संबंधी समस्याओं को सुलझा सके और उन समस्याओं को पुनरागमन को भी रोक सके। ऐसे हमें तैयार करना है, हर बल तैयार करना है। इस उद्देश्य के साथ जो है हम पर्यावरण शिक्षा देते हैं प्राथमिक शालाओं में। फिर आपका आता है दूसरा सवाल, हमें बच्चों के अधिगम उपकरण मूल्य निर्धारण क्यों करना चाहिए। ये 505 और ब्लॉक 3 के महत्वपूर्ण टॉपिक है मूल्य निर्धारण। जी हाँ, आप 505 के एक भाग 3 में देखेंगे तो ये मूल्य निर्धारण से संबंधित अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसको डिटेल में अच्छा से याद कर सकते हैं।
हमें बच्चों के अधिगम उपकरण मूल्य निर्धारण क्यों करना चाहिए? मूल्य निर्धारण के द्वारा कुछ निम्नलिखित उद्देश्य की प्राप्ति होती है, इसलिए हमें करना चाहिए। पहला उद्देश्य की प्राप्ति होती है बच्चों के अधिगम में हुए प्रगति को मात्रात्मक तथा गुणात्मक रूप में समझना। फिर दूसरा, पर्यावरण अध्ययन के उद्देश्यों की पूर्ति में रह गए खाली स्थानों की पहचान करना तथा आवश्यक कार्रवाई करना। फिर तीसरा, बच्चों को उनकी प्रकरण के बारे में, परोपकरण के बारे में प्रतिपुष्टि करना। फिर चौथा, बच्चों को आगे सीखने को प्रोत्साहित करना। इस प्रकार के उद्देश्य की प्राप्ति होती है, इसलिए हमें मूल्य निर्धारण करना आवश्यक है। फिर आपका आता है एक बहुविकल्पी सवाल, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है ये, आपके mcq क्वेश्चन जो है स्वयं प्रभा में भी पूछा गया था इसके बारे में। एक अच्छे मूल्य निर्धारण की मुख्य विशेषताएं बताइए। यहाँ पर देखिए क्या-क्या हो सकते हैं, लचीले, न्यायसंगत, विश्वसनीय, वैध या उपयुक्त सभी। उत्तर है आपका उपयुक्त सभी। तो ये चार पॉइंट है यहाँ पर देखिए, लचीले, न्यायसंगत, विश्वसनीय और वैध, ये चारों पॉइंट को आपको याद रखना है। अगर मान लीजिए ये आपका सवाल में आ जाता है या प्रश्न आ जाता है, बहुविकल्पी प्रश्न को छोड़कर आपको लंबा आंसर लिखने के लिए अगर आ जाता है तो इन पॉइंटों को भी लिख कर आप याद कर सकते हैं। फिर आपका देखिए चौथा सवाल, और हाँ अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पर्यावरण अध्ययन अधिगम का मूल्य निर्धारण निबंध परीक्षण द्वारा करने की दो सीमाएं लिखी। ये आपका 2016 के हूबहू प्रश्न है, इसके उत्तर आप देख सकते हैं। दो यहाँ पर सीमाएं हैं। निबंध परीक्षण के द्वारा जो है क्या-क्या आप नहीं कर सकती, ये इसमें बताना है आपको। निबंधात्मक प्रश्न मात्रा में कम ही दिए जा सकते हैं, इसलिए उनकी विषय वस्तु वैधता कम हो जाती है। अब निबंध लिखने के लिए आप बच्चों को कितना दे सकते हैं, ये है। फिर दूसरा हानि, इसके साथ ही निबंध परीक्षण की विश्वसनीयता, व्यक्तिपरकता, आत्मपरकता या अंक देने में असमंजस्य भी प्रभावित होती है। तो ये दो सीमाएं हैं। फिर आपका पांचवा सवाल, आज के वीडियो का अंतिम सवाल, प्रभावशाली एवं सूचनात्मक रिपोर्ट के नियम बताइए। सूचनात्मक रिपोर्ट के नियम आपको बताना है। मूल्यांकन की रिपोर्ट में सामान्य टिप्पणियाँ बच्चों की प्रकृति के बारे में बहुत कम बता पाती है, इसीलिए प्रभावशाली एवं सूचनाप्रद और रिपोर्टिंग होनी चाहिए। यहाँ पर ये और जो है मिसप्रिंट हुआ है, प्रभावशाली एवं सूचनाप्रद रिपोर्टिंग होनी चाहिए। तो नियम यहाँ पर देखिए, पहला नियम है वैध एवं स्पष्ट न्याय संगत होनी चाहिए। फिर दूसरा, बच्चे के शक्ति एवं कमियों दोनों को सामने लाए। या फिर तीसरा, बाल केंद्रित हो, जैसे बच्चे अधिगम क्रियाओं को चुनने, देखने तथा अपनी उपलब्धियों तथा प्रगति पर सोचने में भाग ले। फिर चौथा यहाँ पर देखिए, बच्चों के अधिगम में बल प्रदान करे तथा उनकी प्रेरणा तथा अधिगम के प्रति प्रतिबद्धता को बढ़ाए। फिर लास्ट है, उसमें समय कुशलता तथा प्रबंधन योग्य हो। अध्यापक को अपनी रिपोर्टिंग विधियों को समय अवधि तथा प्रकृति को लेकर सावधानीपूर्वक योजना बनानी चाहिए। तो इस प्रकार से आज के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हल होते हैं। याद रखिए, आप सभी यूनिट का प्रश्न उत्तर देखेंगे तभी आपका जो है परीक्षा में प्रश्न आएंगे तो आप बना सकते हैं। आप एक वीडियो देखकर आप डिसाइड नहीं कर सकते कि यही प्रश्न आएंगे, इसलिए आप बारी बारी से हमारे चैनल पर 504 और 505 उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।